इस बर्ष दो हजार चुविस में कार्तिक का महीना कब से शुरू होगा? कार्तिक के महीने में क्या-क्या कारि करने चाहिए? कार्तिक महेने में पढ़ने वाली संकष्टी करक चतुर्थी अर्थात करवा चउत अहोई यस्टमी श्री राधा जेन्ती रंभा एका दसी प्रदोश ब्रत मास शिवरात्र ब्रत यम पंचक का प्रारंभ धनत्र्यों दसी अर्थात धनतेरस दीपावली हनुमान जी का जन्म नरक चतुर्थी कार्तिक अमावस्या अन्न कूट गोवर्धन पूजा यमत दुतिया भैया दुईज बैनायकी स्री गनेश चतुर्थी सूर्य सष्थी डाला छट ब्रत गोपाश्टमी अक्षय नौमी प्रबोधिनी एका दसी तुलसी बीबाह चातुर मास ब्रत का समापन बैकुंठ चतुर्थी कार्तिक पूड़िमा देवदी पावलियादी ब्रत कब पड़ेंगे इसकी प्रामाडिक जानकारी आपको इस वीडियो से प्राप्त हो जाएगी चैनल पदि आप नए हैं तो सब्सकाइब करके नोटिफिकेशन बेल को आन कर लें वीडियो अन्य लोगों को अवस्य शेयर कर दें आई इस वीडियो का शुभारंब करते हैं पवित्र कार्तिक महीने का शुभारंब 18 अक्तूबर 2024 दिन शुक्रवार को होगा तथा समापन 15 नवंबर 2024 दिन शुक्रवार को होगा 18 अक्तूबर से 1 नवंबर तक कार्तिक कृष्णपक्ष तथा 2 नवंबर से 15 नवंबर तक सुक्लपक्ष रहेगा कार्तिक महीने का अवरत यम नियम कार्तिक मास दीपदान स्नान आधिकार्य 17 अक्तूबर से प्रारंब हो जाएंगे जो लोग चातुर मास का भृत कर रहे हैं उन्हें कार्तिक के महीने में दाल नहीं खाना चाहिए पवित्र कार्तिक मास में नित्य विश्ण पूजा, तुलसी पूजा, तिर्थ में असनान, दान, दीपदान आधिकारि करने चाहिए तथा कार्तिक मास माहात्म का स्रमण करना चाहिए कार्तिक मास माहात्म की वीडियोज कथा आदि आप लोग सुनना चाहते हैं तो कमेंट में अवस्य बतलाईएगा पति-पत्नी के बीच यदि अनबन चल रही है लडाई जगडे हो रहे हैं तो इस परिशानी को दूर करने के लिए 18 अक्तूबर को पलंग के ऊपर भगवान लक्षमी नाराण का पूजन करना चाहिए इससे दामपत्त जीवन के कष्ट समाप्त हो जाते हैं 20 अक्तूबर 2024 को संकष्टी करक चतुर्थी अर्थात करवा चौथ का ब्रत किया जाएगा रात्र में 7 बजकर 40 मिनट पर चंद्रमा का उदे होगा इसके बाद चंद्रमा को अर्गदान आदि करना चाहिए करवा चौथ ब्रत की बिधी कथा आदि हमारे चैनल पर उपलब्ध है आप आई बटन में जाकर वीडियो देख सकते हैं 24 अक्तूबर को अहोई अश्टमी का ब्रत किया जाएगा इसी दिन स्री राधा जैनती भी मनाई जाएगी 28 अक्तूबर 2024 को सभी लोग रंभा एकादशी का ब्रत करेंगे एकादशी ब्रत की कथा हमारे चैनल पर उपलब्ध है इस बीडियो के डिस्किप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी 29 अक्तूबर 2024 को धन तेरस धन त्रियो दसी का ब्रत किया जाएगा इस दिन धनमंतर जैनती मनाई जाएगी तथा सायंकाल घर से बाहर अपमृत्तु के नासार्थ चार बत्तियों वाला दीपक यमराज के निमित दान करना चाहिए इसी दिन भौम प्रदोस का ब्रत भी किया जाएगा जो लोग कर्ज से परिशान हों उन्हें मंगलवार के दिन पढ़ने वाले प्रदोस के ब्रत को करना चाहिए तीस अक्टूबर को मास शिवरात्र का ब्रत किया जाएगा सायंकाल मेश लगन में हनुमान जी का जनमोसो मनाया जाएगा नरक चतुरदसी रूप 14 साधी मनायी जाएगी इस दिन से यम पंचक का प्रारंब होगा जो की पांच दिन चलेगा इस दिन भी अमराज के लिए चार बत्तियों वाला दीपक घर से बाहर जलाना चाहिए 31 अक्टूबर 2024 को प्रदोष काल में अमावस्याति प्राप्त होने से दीपावली मनायी जाएगी प्राता काल यम तरपन हनुमान जी का दर्शन पूजन किया जाएगा इसी दिन लक्ष्मी इंद्र कुवे राद की पूजा तथा दीपोसो मनाया जाएगा रात्र के अंतिम प्रहर में दरिद्र निश्चारण किया जाएगा अध रात्र में भगवती महाकाली की पूजा की जाएगी बहुत से अस्थानों पर दीपावली को लेकर भ्रम बना हुआ है कई जगहों पर इसे एक नौंबर को मनाया जाएगा परंत काशी के पंचांग के अनुशार 31 अक्टूबर को प्रदोश काल तथा रात्र में अमावस्या प्राप्त हो रही है इसलिए दीपावली 31 को ही मनाई जाएगी एक नौंबर को अमावस्या सायम 5 बज कर 13 मिनिर तक ही है इस दिन प्रदोश और निशीत दोनों समय में प्रतिपदा होने से दीपावली 31 को ही करना स्रेश्ट रहेगा एक नौंबर को तीर्थसनान दान तथा शाद्ध आद किये जाएगे इसी दिन कार्तिक कृष्ण पक्ष का समापन होगा दो नौंबर को कार्तिक शुकल पक्ष का शुभारम बहोगा दो नौंबर को ही अन्नकूट मनाये जाएगा कासी से अन्यत्र जगहों पर गोवरधन पूजा की जाएगी तीन नौंबर को कासी में गोवरधन पूजा होगी यमत दुतिया भईया दुईजाद मनाया जाएगा बहन के घर भोजन तथा वस्तराद से बहन की पूजा तथा यमुना में असनान इस दिन करना चाहिए पांच नॉम्बर को बहिनायकी स्रीगनेश चतुर्थी का ब्रत किया जाएगा इसी दिन से सूर्य सष्ठी ब्रत का आरंब होगा च्छा नॉम्बर को सूर्य सष्ठी ब्रत का दुतिय दिवस रहेगा साथ नॉम्बर को डाला चठ का ब्रत किया जाएगा सायंकाल सूर्य को अरगदानाद किया जाएगा इस दिन सकंद सष्ठी व्रत सूर्य सष्ठी व्रत डाला च्छट व्रताद किये जाएंगे 8 नॉम्बर को डाला च्छट व्रत का पारण किया जाएगा 9 नॉम्बर को गोपाष्टमी का व्रत किया जाएगा 10 नॉम्बर को अक्षे नॉमी का व्रत होगा 12 नॉम्बर को सभी ल प्रबोधिनी एकादसी की कथा तुलसी बीबाह मंगलाश्टकाद की सभी वीडियो चैनल पर उपलब्ध हैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तेरा नौंबर को प्राता काल आठ बज कर पैंतालिस मिनट के पहले संगव काल में एकादसी ब्रत का पारण किया जाएगा इसी दिन प्रदोस ब्रत किया जाएगा चातुर मास ब्रत का समापन होगा दाल का दान किया जाएगा नाराण द्वादसी गर्ण द्वादसी मनाई जाएगी चौदा नॉवंबर को स्री बैकुंठ चतुरदसी मनाई जाएगी महा विश्णों की पूजा होगी अरुनोदे काल में मढकर्ण का तीर्थ में स्नान किया जाएगा स्री कासी विश्णात के प्रतिष्ठा का दिवस मनाई जाएगा नर्मदेश्वर महा देव को पुष्करक शेत्र में तृपुर को दीपदान किया जाएगा इसी दिन कार्थिक मास का समापन हो जाएगा सोला नॉवंबर से मार्ग शेष्णात का सुभारंब होगा आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी लाइक कमेंट सेर करना मदभूलिएगा प्रामाडिक ब्रत परबते उहार जोंतिस वास्तु तो था ग्रहबाद हा निवार सम्मध्धी जानकारियों के लिए बने रहे हमारे साथ नमस्कार जैविश्वनात